हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पामिस्ट्री पर। तो पामिस्ट्री में जैसा कि आप जानते हैं कि माउंट्स होते हैं हाथ पर। वीनस का माउंट है, मरकरी का है, मार्स का है, सैटर्न का है, सन का है, जिसको अपोलो बोलते हैं इंग्लिश में, और जुपिटर का है। माउंट्स होते हैं जिनको क्षेत्र बोलते हैं, और इसके साथ ही साथ फिर लाइंस होती हैं, हार्ट लाइन, हेड लाइन जिसको या ब्रेन लाइन बोलते हैं, जीवन रेखा, मणिबंध रेखा। तो इस प्रकार से ये लाइंस होती हैं, माउंट्स होते हैं और विशेष चिन्ह होते हैं। स्पेशल चिन्ह कुछ लोगों के हाथों में पाए जाते हैं और ये सभी के हाथों में नहीं होते हैं, बट ये देखा गया है कि कुछ विशेष चिन्ह होते हैं। ठीक है, इनका फल क्या होता है ये बताना बड़ा मुश्किल है, और ये कैसे फल देते हैं विशेष चिन्ह ये बताना भी बड़ा मुश्किल है, लेकिन ये विशेष चिन्ह देखे गए हैं। कुछ चिन्हों का पता होता है फल, जैसे आपकी फिश लाइन है, फिश का चिन्ह है मत्स्य रेखा, तो उसका मतलब ये है कि व्यक्ति अपने जो है वो भाग्यशाली होगा और मछली हमेशा अपने घर में रहती है तो वो अपने घर में रहेगा, यानी उसको प्रॉपर्टी का सुख अच्छा मिलेगा। तो मत्स्य मत्स्य रेखा का हम जो है वो जानते हैं। अब बात करते हैं कुछ विशेष नियमों की। जितनी ज़्यादा लाइनें होंगी उतनी ज़्यादा इवेंट्स होंगी लाइफ में। रूल नंबर वन, लाइंस मोटी नहीं होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए। रूल नंबर टू, लाइंस कटी हुई नहीं होनी चाहिए, ठीक है, स्ट्रेट होनी चाहिए, सीधी होनी चाहिए। कटी और अगर उसमें जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो आप समझ सकते हो कि स्मूथनेस नहीं है तो लाइंस वो बेकार होती हैं। तो ये विशेष कुछ नियम है। सबसे इम्पोर्टेंट पामिस्ट्री का नियम ये है कि जब कोई विशेष घटना घटती है तब लाइनें चेंज हो जाती हैं। मैंने भी ऐसा व्यक्तिगत जीवन में देखा है कि लाइंस चेंज होती हैं। जब हमारे फादर का एक्सपायर हुए थे तो उनकी डेथ के बाद में मेरे हाथ की लाइनें तेरह दिन के अंदर चेंज हो गई थी और वो आज भी चेंज हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसी तरीके से जब कोई किसी के हस्बैंड मरते हैं तो वाइफ की लाइन चेंज होती है, ये भी मैंने देखा है और ये कई बार इसको मैंने ऑब्ज़र्व किया है। चार पांच केसेस इसके टेस्टेड हैं। तो कोई विशेष घटना घटेगी तो लाइन चेंज हो जाएंगी। कोई विशेष बीमारी होगी, कैंसर होगा, लाइन चेंज हो जाएंगी, पक्का लाइन चेंज होती है। तो लाइंस चेंज होती हैं लेकिन माउंट्स चेंज नहीं होते हैं। माउंट्स कौन सा ऊंचा है कौन सा नीचा है उस पर जो है वो कोई उसमें कोई चेंज नहीं आता है। ठीक है, यदि आपका वीनस ऊंचा है या थोड़ा सा ऊंचे का मतलब और क्षेत्रों की तुलना में उठा हुआ है तो वैसा व्यक्ति जो है वो वीनस के प्रभाव में रहेगा। मरकरी उठी हुई है तो मरकरी के प्रभाव में रहेगा। जुपिटर उठा हुआ तो जुपिटर के प्रभाव में रहेगा। सैटर्न उठा हुआ तो सैटर्न के प्रभाव में रहेगा। ठीक है, और अगर एक से ज़्यादा उठे हुए हैं माउंट्स तो वो उनके प्रभाव में रहेगा। जनरली जो है वो लोगों के एक या दो ही माउंटेन माउंट्स जो है वो उभरे हुए होते हैं, उसके अलावा माउंट्स उनके ज़्यादा उभार लिए हुए नहीं होते हैं।
तो माउंट्स, लाइंस, लाइंस के रूल्स, लाइंस कैसे चेंज होती हैं, ये बेसिक पामिस्ट्री है। और मुझे पूरी उम्मीद है आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा ये लेसन। धन्यवाद।